तो इंडिया में अगर आपको कॉलेज में टशन मारना हो या फिर अपनी गर्लफ्रेंड को राइड पर लेकर जाना हो तो ऐसी 10 बाइक है जिन्हें आप कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि आज के टाइम पे लोगों को ऐसी बाइक चाहिए जो उनके बजट में भी फिट हो जाए, माइलेज उनको अच्छा दे और उस बाइक की रोड प्रेजेंस भी अच्छी हो। तो आज की वीडियो में मैं आपको उन्हीं सभी बाइकों के बारे में बताने वाला हूं। उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। इस वीडियो का लाइक मैंने रखा है 250 लाइक्स का। I know hopefully आप जल्दी से करवा दोगे। तो चलिए बिना देरी करे स्टार्ट कर लेते हैं आज की इस वीडियो को। तो 10वें नंबर पर स्पोर्ट्स कैटेगरी में आने वाली एंट्री लेवल की बाइक है सुजुकी जिक्सर SF। इसमें आपका 155 सीसी का 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर इंजन मिल जाता है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 13.6 bhp की 8000 RPM पर और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है 13.8 न्यूटन मीटर का 6000 RPM पर। ये बाइक दोस्तों आपको 1,37,000 के एक्शन प्राइस पर अवेलेबल है, जो कि आपको ऑन रोड पड़ती है 1,62,000 की। तो इन सेगमेंट इस बाइक का जो प्राइस फिगर है ना वो काफी अफोर्डेबल है। बाकी इसके फीचर्स वगैरह में आपको 5 स्पीड गियरबॉक्स मिल जाएंगे, बाइक में सिंगल चैनल ABS होगा आप सभी की सेफ्टी के लिए, और बाइक का कंसोल है फुल्ली डिजिटल जिसमें आपको सभी बेसिक फंक्शन शो हो जाएंगे। और बाइक के डायमेंशन में आपको इसमें 148 kg का कर्व वेट देखने को मिलेगा। बाइक की सीट हाइट होगी 795 mm की, जो कि थोड़ी बहुत दिक्कतें देने वाली है शॉर्ट राइडर को बाइक को ऑपरेट करने में। और बाइक में आपको 12 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाएगी और ये बाइक आपको 40 से 45 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज दे देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो अगर आपका बजट कम है और आपको एक एंट्री लेवल की स्पोर्ट्स बाइक चाहिए तो आप सुजुकी जिक्सर SF को जरूर कंसिडर कर सकते हो। बाकी 9th number पर है हीरो की तरफ से आने वाली हीरो एक्सपल्स 200, जो कि अगेन आपको अफोर्डेबल प्राइस पर अवेलेबल हो जाएगी, क्योंकि इस बाइक का एक्स शोरूम प्राइस है 1,27,300 रुपीज, जो कि आपको ऑन रोड पड़ेगा 1,52,000 के प्राइस पर। और हीरो एक्सपल्स 200 में आपको 199.6 सीसी का oil cool single cylinder engine मिल जाता है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 19.17 bhp की 8500 RPM पर और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 17.35 न्यूटन मीटर का 6500 RPM पर। तो अगर आपकी हाइट ज्यादा है, लाइक 5.8 to 6 feet है, और अगर आपको चंकी सी बाइक चाहिए जो कि रोड पर बड़ी लगे बाकी बाइकों से, तो आप हीरो एक्सपल्स 200 को कंसिडर कर सकते हो। बाकी इसके फीचर में आपको single channel ABS, mobile phone connectivity, gear indicator, navigation और फुल्ली डिजिटल कंसोल मिल जाएगा। तो अगली बाइक उन लोगों के लिए जिनका बजट 1 लाख तक का है और उनको इस बजट में ऐसी बाइक चाहिए जो कि स्पोर्टी लुक दे, फीचर्स उसमें अच्छे हो और बाइक का रोड प्रेजेंस भी ठीक ठाक हो। तो इसी कैटेगरी में बाइक अवेलेबल है TVS rider, जो कि 86,000 के एक्शन प्राइस पर अवेलेबल है और आपको ये बाइक 1,02,000 के ऑन रोड प्राइस पर पड़ेगी। तो इसके स्पेक में आपको 124.8 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाता है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 11.38 न्यूटन मीटर की 7500 RPM पर और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 11.2 न्यूटन मीटर का 6000 RPM पर। फीचर्स में आपको इसमें 5 speed gear box, TFT display, mobile phone connectivity और नेविगेशन जैसे एडवांस फीचर्स मिल जाते हैं। और डायमेंशन में इस बाइक का कर्व वेट है 123 kg का, बाइक काफी लाइट वेट है और सीट हाइट इस बाइक की 780 mm की है, जो कि बिल्कुल फेवर में रहने वाली है शॉर्ट राइडर के लिए, उनको बाइक को ऑपरेट करने में दिक्कतें नहीं आएंगी। और बाइक में आपको 10 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है और ये बाइक आपको 50 से 55 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज दे देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो अगर आपको बाइक की जर्नी स्टार्ट करनी है और आपका बजट कम है तो आप TVS Raider 125 को कंसिडर कर सकते हो। और जो बाइक 7 नंबर पर है वो फिलहाल में काफी ज्यादा पॉपुलर हो गई है, क्योंकि इस बाइक में आपको डुअल चैनल ABS मिल जाता है, जो कि फिलहाल में सेगमेंट में किसी भी बाइक में अवेलेबल नहीं है। और इस बाइक का प्राइस भी बाकी बाइकों से थोड़ा सा कम है। तो हम बात कर रहे हैं बजाज pulsar n160 की, जो कि आपको 1,22,800 के प्राइस पर अवेलेबल हो जाती है, जो कि इसका सिंगल चैनल ABS वाला मॉडल है। और यही बाइक आपको 1,47,800 के ऑन रोड प्राइस पर अवेलेबल हो जाएगी। और इसका डुअल चैनल ABS version आपको 1,27,800 के प्राइस पर अवेलेबल हो जाएगा। बाकी इंश्योरेंस और RTO लगाकर ये आपको 1,53,300 के प्राइस पर अवेलेबल हो जाएगी ऑन रोड। तो इस बाइक में आपको 164.82 cc का सिंगल सिलेंडर SOHC engine मिल जाता है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 16 bhp की 8750 RPM पर और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 14.65 न्यूटन मीटर का 6750 RPM पर। फीचर्स में आपको इसमें 5 speed gearbox, dual channel ABS और फुल्ली डिजिटल कंसोल मिल जाता है। बाकी डायमेंशन में इस बाइक का कर्व वेट है 154 kg का। सीट हाइट बाइक की 795 mm है, जो कि थोड़ी बहुत दिक्कतें देने वाली है शॉर्ट राइडर को बाइक को ऑपरेट करने में। और फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको इसमें मिल जाएगी 14 लीटर की। और ये बाइक आपको 40 से 45 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज दे देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो सिक्स्थ बाइक है TVS की तरफ से आने वाली TVS Ronin, जो कि थोड़ी सी अनडिफाइंड सी है। ये बाइक आपको 1,49,000 के एक्स शोरूम प्राइस पर अवेलेबल हो जाती है, जो कि आपको ऑन रोड पड़ेगा 1,75,800। बाइक में आपको 225.9 cc का सिंगल सिलेंडर इंजन मिलता है, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 20.4 bhp की 7750 RPM पर और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 19.93 न्यूटन मीटर का 3750 RPM पर। तो क्योंकि ये TVS की बाइक है तो फीचर्स आपको इसमें काफी एडवांस मिलने वाले हैं। सबसे पहले आपकी सेफ्टी के लिए इसमें डुअल चैनल ABS है, साथ ही साथ इसमें mobile phone connectivity, navigation, ABS modes, voice assist और side stand cut off switch, ये सारे एडवांस फीचर आपको इस बाइक में मिल जाएंगे, जो कि फिलहाल में किसी भी सेगमेंट में आने वाली बाइक में अवेलेबल नहीं है। और डायमेंशन में इसका कर्व वेट है 160 kg का। बाइक थोड़ी सी ज्यादा हैवी है, लेकिन जो इसकी टाइप है ना उस हिसाब से ये बिल्कुल ओके है। बाकी इसमें 795 mm की सीट हाइट है, जो कि थोड़ी बहुत दिक्कतें देगी शॉर्ट राइडर को। और 14 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है और ये बाइक आपको 35 से 40 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज दे देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो अगली बाइक है हीरो की तरफ से hero xtreme 160R, जो कि 1,18,600 के एक्शन प्राइस पर आती है। और ऑन रोड देखा जाए तो ये बाइक आपको 1,42,200 के प्राइस पर अवेलेबल हो जाएगी। इस बाइक में आपको 163 cc का air cool single cylinder engine मिलता है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 15.2 bhp की 8500 RPM पर और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 14 न्यूटन मीटर का 6500 RPM पर।
तो अगर आप एक नेकेड स्ट्रीट फाइटर बाइक को लेने का प्लान कर रहे हो तो आप हीरो की एक्सट्रीम 160R को कंसिडर कर सकते हो। बाकी आपको इसमें फीचर्स में 5 speed gear box, single channel ABS आप सभी की सेफ्टी के लिए, gear position indicator, hazard light और फुल्ली डिजिटल कंसोल मिल जाएगा। डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है 143 kg का, सीट हाइट आपको बाइक में 790 mm की मिलेगी और इस बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 12 लीटर की और ये बाइक आपको 40 से 45 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज दे देगी सिटी राइडिंग और हाईवे राइडिंग पर। और ये बाइक हीरो की तरफ से one of the best model है और इस बाइक का अपडेटेड वर्जन भी लॉन्च होने वाला है 2023 की मार्केट में। तो अगर आप एक्सट्रीम 160R को लेने का प्लान कर रहे हो तो ये बेटर होगा कि आप थोड़ा सा वेट कर लें। बाकी फोर्थ नंबर पर है इंडियन टू व्हीलर मार्केट की one of the best selling bike TVS Apache 160 4V। ये बाइक आपको 1,22,000 से 1,30,000 के एक्शन प्राइस पर मिल जाएगी, जो कि ऑन रोड आपको 1,47,000 से 1,56,000 के प्राइस पर अवेलेबल होगी। इस बाइक में आपको 164.9 cc का oil cool single cylinder engine मिलेगा, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 19.2 bhp की 10,000 RPM पर। और फीचर्स में आपको इसमें सिंगल चैनल ABS मिलेगा, बाइक में 5 स्पीड गियरबॉक्स है, राइडिंग मोड्स भी आपको इस बाइक में मिल जाएंगे और साथ ही साथ आपको इसमें मोबाइल फोन कनेक्टिविटी वाला फीचर भी मिलेगा, जो कि TVS फिलहाल में अपनी सारी बाइकों में दे रहा है। बाकी डायमेंशन में 148 kg इस बाइक का कर्व वेट है, 800 mm की आपको इसमें सीट हाइट मिल जाएगी, जो कि थोड़ी बहुत दिक्कतें देने वाली है शॉर्ट राइडर को बाइक को ऑपरेट करने में। और इसमें आपको 12 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी और ये बाइक आपको 35 से 40 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देगी सिटी राइडिंग और हाईवे राइडिंग पर। तो अगली बाइक है कॉलेज गोइंग स्टूडेंट की one of the favourite bike KTM RC 200। तो ये बाइक आपको 2,14,700 के एक्शन प्राइस पर अवेलेबल होगी, जो कि ऑन रोड आपको पड़ेगी 2,48,600 के प्राइस पर। तो फिलहाल में KTM की काफ़ी तगड़ी फैन फॉलोइंग है इंडियन मार्केट में। तो अगर आपको भी इस फैन फॉलोइंग का हिस्सा बनना है तो आप KTM RC 200 को कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि इस बाइक में आपको 199.5 cc का सिंगल सिलेंडर इंजन मिलेगा, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 25 bhp की 10,000 RPM पर और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 19.2 न्यूटन मीटर का 8000 RPM पर। और फीचर्स में आपको इसमें 6 speed gear box, dual channel ABS आप सभी की सेफ्टी के लिए, गियर पोजीशन इंडिकेटर और फुल्ली डिजिटल डिस्प्ले मिलेगा। बाकी डायमेंशन में इस बाइक का कर्व वेट है 160 kg का, सीट हाइट बाइक की 835 mm है, जो कि थोड़ी बहुत दिक्कतें देने वाली है शॉर्ट राइडर को बाइक को ऑपरेट करने में। और बाइक में आपको 13.7 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाएगी और ये बाइक आपको 30 से 35 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देगी सिटी राइडिंग और हाईवे राइडिंग पर। तो अगली बाइक है इंडियन टू व्हीलर मार्केट की one of the most popular bike Yamaha R15 V4। ये बाइक आपको 1,79,400 से 1,92,400 के एक्शन प्राइस पर अवेलेबल है, जो कि आपको ऑन रोड पड़ेगा 2,05,500 से 2,19,700 के प्राइस पर। Yamaha R15 V4 में आपको 155 cc का liquid cool single cylinder engine मिलेगा, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 18.4 bhp की 10,000 RPM पर और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 14.2 न्यूटन मीटर का 7500 RPM पर। और फीचर्स में इसमें आपको 6 स्पीड गियरबॉक्स मिलेंगे, डुअल चैनल ABS है बाइक में, और एडवांस फीचर में आपको इसमें mobile phone connectivity, quick shifter, traction control और राइडिंग मोड्स जैसे फीचर्स मिल जाएंगे। बाकी डायमेंशन में इस बाइक का कर्व वेट है 142 kg का। बाइक काफ़ी लाइट वेट है, काफ़ी निम्बल है सिटी राइडिंग के लिए। सीट हाइट बाइक की 815 mm है, जो कि दिक्कतें देगी शॉर्ट राइडर को। और इसमें आपको 11 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाएगी और ये बाइक आपको 45 से 50 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देगी सिटी राइडिंग और हाईवे राइडिंग पर। तो पहले नंबर पर जो बाइक है वो नेकेड स्टाइल में सबसे ज़्यादा कंसिडर करने वाली बाइक है और जो इस बाइक का रोड प्रेजेंस है ना वो काफ़ी पीक पर है। मतलब आज के टाइम पे हर कोई इस बाइक को ओन करना चाहता है। तो मैं बात कर रहा हूँ Yamaha MT-15 version 2 के बारे में, जो कि आपको 1,64,900 के एक्शन प्राइस पर अवेलेबल होती है। और ऑन रोड देखे तो ये बाइक आपको 1,89,500 के प्राइस पर मिल जाएगी। बाकी फीचर्स में इसमें सेम Yamaha r15 v4 के इंजन का यूज किया गया है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 18.4 bhp की 10,000 RPM पर और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 14.1 न्यूटन मीटर का 7500 RPM पर। और इस पावर के साथ जो बाइक की परफॉर्मेंस है ना वो सेगमेंट में आने वाली किसी भी बाइक से बेटर है। इन सेगमेंट 0 to 100 इस बाइक को कोई बाइक बीट नहीं कर सकती। बाकी फीचर्स में आपको इसमें 6 स्पीड गियरबॉक्स मिल जाएंगे, सिंगल चैनल ABS होगा आप सभी की सेफ्टी के लिए। बाइक में मोबाइल फोन कनेक्टिविटी वाला फीचर भी होगा और बाइक का कंसोल होगा फुली डिजिटल। और इन सभी के साथ साथ आपको बाइक में गोल्डन UHD forks मिल जाएंगे। बाकी डायमेंशन में इस बाइक का कर्व वेट है 139 kg का। बाइक काफी ज्यादा लाइट वेट है बाकी सेगमेंट में आने वाली बाइकों से और काफी निम्बल है सिटी राइडिंग के लिए। सीट हाइट बाइक की 810 mm है और फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 10 लीटर्स की। और ये बाइक आपको 45 से 50 लीटर का माइलेज दे देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो ये थी दोस्तों 10 ऐसी बाइकें जिन्हें आप कंसिडर कर सकते हो अगर आप कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो। सो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और मुझे नीचे कमेंट करके बताना मत भूलना कि इन सारी ही बाइकों में से आपकी फेवरेट बाइक कौन सी है और कौन सी बाइक की रोड प्रेजेंस सबसे ज़्यादा है। बाकी अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लो आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो बस यार दोस्तों आज के लिए इतना ही, बाकी कल दोबारा से मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ में।